जय हिंद साथियों, एक मिनट मेरी बात जरूर सुनिएगा। जिनके नंबर 100 से कम रहे, चाहे मैकेनिकल चाहे सिविल, आप लोगों को बाउंस बैक करना है, अपनी पढ़ाई को बदल देना है। CPR technique, concept practice revision. अपनी पढ़ाई को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करो। कॉन्सेप्ट में आपको हर एक सब्जेक्ट का पढ़ना है बराबर वेटेज के साथ, डिटेल नोट्स, और वहां पे एक शॉर्ट नोट्स बनाओ। फिर उसके बाद प्रैक्टिस करना जस्ट लाइक एन एग्जामिनेशन। जो भी आप कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं मैं आपको बता रहा हूं, उसका आपको डिटेल्ड आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, जैसे आप टेस्ट देते हैं। रिविजन्स हमेशा आपको साइक्लिक ही करना है, डेली, वीकली, मंथली और 3 से 4 महीने में। सफलताएं मिलेंगी, याद रखिएगा। आप में और उनमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। आपने कहीं ना कहीं, मैं आपको बता रहा हूं इंजीनियर्स, आपने प्रैक्टिस कम की होगी, आपने रिविजन्स कम किया होगा, आपने फार्मूले को प्रॉपर तरीके से समराइज नहीं किया होगा, और हो सकता है आपने अच्छे क्वेश्चंस को बार-बार आंसर के माध्यम से सॉल्व करने की कोशिश किया होगा। हो सकता है आप स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस में फंस रहे हो। गाइस, एक दिन आपको जरूर सफलता मिलेगी, बाउंस बैक करना है। और आप सभी लोगों के लिए जिनके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, फिर भी आप लोगों को फ्री में यूट्यूब पे शाम को 7 बजे फ्लूइड मैकेनिक्स की कंसेप्ट की सीरीज लेकर के आ रहा हूं और चल रहा है ऑलरेडी। गाइस, उस सेशंस को जरूर देखिएगा, मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा। सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर्स दोनों ही, फ्लूइड मैकेनिक्स का वेटेज आपको पता है, one of the important subject है और पेपर में एक्सपेरिमेंट हो ही रहा है। Thank you. और जिन लोगों के Marks कम हैं, माइट भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में सिविल और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल के फाउंडेशन टाइप का बैच एकदम डिटेल्ड में पड़ा हुआ है, आप लोग जा करके क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। 650 घंटे की क्लासेस है, टेक और नॉन टेक दोनों। ज्वाइन करते समय यहाँ पे कोड जा रहा है, क्लासेस को एक्सेस करने का कोड जो है बेटा Y201 है। वहां पे प्राइस ज्यादा दिखाएगा 14,000, लेकिन आप इसको यूज करते हैं दो वाई टू जीरो वन, तो क्लासेस में आप मेरी गाइडेंस, मेंटरशिप और साथ साथ आपको सारी चीजें मिलती रहेगी और मैक्सिमम डिस्काउंट भी। Thank you. और सीपीआर टेक्निक से जरूर पढ़िएगा। अगर पेड कोर्सेस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो मैं आप लोगों से बस इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने मम्मी पापा के सपनों के लिए, अपने माँ बाप के सपनों के लिए, अपने देश के सपनों के लिए आपको please work on self study mode. आपको वर्क करना है और आप करेंगे भी और बाउंस बैक जरूर करेंगे, ये मेरा वादा है दोस्तों। बट अगर आपने सीपीआर टेक्निक से पढ़ाई की तो आपका सिलेक्शन दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं है। 6 महीने में अच्छे से अच्छे एग्जामिनेशंस कर दो। डिसाइड आपको करना है, आपको पूरी जिंदगी स्ट्रगल करना है, मतलब पूरी जिंदगी का मतलब 3-4 साल तैयारी करना है या 6 से 7 महीने तैयारी करना है। डिटेल नोट्स का होना जरूरी है, शॉर्ट नोट्स का होना जरूरी है, प्रैक्टिस का होना जरूरी है। जस्ट लाइक इन एग्जामिनेशंस, आप खुद को कमजोर करते हैं जब क्वेश्चंस को सॉल्व करने के आंसर का सहारा लेते हैं। एग्जाम की तरह आप पेपर को, एग्जाम की तरह क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए यार, जिससे आपको सब कुछ पता चले।
मेरी तरफ से बस इतना ही था, थैंक यू। वीडियो मेरा अच्छा लगा, सीपीआर टेक्निक अच्छी लगी तो आप लोग जरूर बताइएगा वीडियो के नीचे, और आप लोग बाउंस बैक करने के लिए तैयार हैं तो एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों, क्योंकि मुझे पता है मेरे वॉरियर्स थकते नहीं हैं, हारते नहीं हैं। आप जरूर 2023 या तमाम तरह के एग्जामिनेशंस के लिए बाउंस बैक जरूर करोगे दोस्तों। Please go ahead, thank you.